प्रिय दर्शकों नमस्कार, मैं पंडित GS Kaushik दिल की गहराइयों से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel GS Gharit Kaushik में। आज मैं आपको बताने वाला हूं जन्म kundli mein banne wale panch mahapurush yoga के बारे में। मेरे पास बहुत सारे दर्शकों के फ़ोन कॉल्स आए, कमेंट आए कि सर हमें पंच महापुरुष योग के बारे में कुछ बताएं। तो आप सभी की डिमांड के अनुसार ये कार्यक्रम मैं लेकर के आपके सामने हाजिर हुआ हूं। आज आप अपनी जन्म कुंडली को खोल लीजिए और मिलाइए, कहीं ये योग आपकी जन्म कुंडली में तो नहीं बन रहा। यदि बन रहा है तो आज जो बातें मैं आपको बताऊंगा वो सब आपके साथ घटित हो रही होंगी। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये पंच महापुरुष योग होता क्या है। नाम से ही प्रतीत होता है पंच महापुरुष योग, अर्थात ऐसे योग में जन्मा जातक महान लोगों में गिना जाता है। ऐसे जातक में एक विशेष गुण पाया जाता है, एक विशेष टैलेंट पाया जाता है, जिसके चलते वो समाज में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा एवं एक विशेष स्थान हासिल करने में कामयाब हो जाता है। अब ये योग बनता कैसे है, कौन से ग्रह इस योग का निर्माण करते हैं? जो ग्रह मार्गी एवं वक्री दोनों प्रकार की चाल चलते हैं, ऐसे ग्रह इन योगों का निर्माण करते हैं। अब सूर्य और चंद्रमा को इन योगों में शामिल नहीं किया गया। क्यों? क्योंकि सूर्य और चंद्रमा हमेशा मार्गी रहते हैं, कभी भी वक्री नहीं होते हैं। ऐसे ही राहु और केतु को भी इन योगों में शामिल नहीं किया गया। क्यों? क्योंकि वो हमेशा ही वक्री चलते हैं, हमेशा ही उल्टे चलते हैं। तो शामिल किसको किया गया? मंगल को, बुध ग्रह को, देवगुरु बृहस्पति को, शुक्र ग्रह को और शनि ग्रह को। ये 5 ग्रह इन योगों में शामिल होते हैं। तो प्रिय दर्शकों, आइए जानते हैं कौन सा ग्रह कौन सा योग बनाता है और उस योग का आपके जीवन में क्या प्रभाव पड़ता है। कार्यक्रम को आगे लेकर के चलूं इससे पहले आपसे निवेदन करना चाहूंगा, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि हमारी आने वाली जो नई वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वो वीडियो आप आसानी से देख पाएं। प्रिय दर्शकों, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे एक जन्मांक चक्कर को, जहां पर 1 नंबर लिखा है वो जन्म कुंडली का पहला भाव होता है, और जहां 4 का अंक लिखा है वो जन्म कुंडली का चौथा भाव होता है, और जहां 7 लिखा है वो जन्म कुंडली का सातवां भाव होता है, और जहां 10 लिखा है वो जन्म कुंडली का 10वां भाव होता है। आपकी जन्म कुंडली में किसी भी भाव में कोई भी अंक लिखा हो सकता है, बिल्कुल भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, केवल इसको आपने समझना है। अब जहां पर 1, 4, 7 और 10 ये अंक लिखे गए हैं, ये जन्म कुंडली के केंद्र भाव कहलाते हैं।
इन केंद्र भाव में यदि मंगल अपनी मूल त्रिकोण राशि में, स्वराशि में एवं उच्च की राशि में बैठ जाए तो निर्माण हो जाता है रुचक नामक महापुरुष योग का। अब ये जो मैंने केंद्र भाव बताए, मान लीजिए केंद्र में ही एक लिखा है, जो पहला भाव है वहां पर एक लिखा गया है, तो वहां पर यदि मंगल आकर के बैठ जाए तो मंगल की मूल त्रिकोण राशि है मेष, तो बन गया रुचक महापुरुष योग। और यदि दसम भाव में जहां 10 का अंक लिखा है वहां पर आकर के बैठ जाए और 10 नंबर ही राशि हो तो उच्च के हो गए, तो बन गया रुचक नामक महापुरुष योग। तो आपने ध्यान यही रखना है, आपने अपनी जन्म कुंडली में केवल यही मिलाना है। ये जो चार खाने मैंने बताए हैं, पहला, चौथा, सातवां और 10वां, इन खानों में यदि मेष राशि हो यानी 1 नंबर लिखा हो, या फिर 8 नंबर लिखा हो, या फिर 10 नंबर लिखा हो और उसी भाव में आकर के मंगल बैठ जाए तो फिर रुचक नामक महापुरुष योग का निर्माण हो जाता है। और जिस भी जातक की जन्म कुंडली में इस योग का निर्माण होता है, ऐसा जातक साहसी होता है, मेहनती होता है, पराक्रमी होता है, निडर स्वभाव का होता है, अपनी मेहनत के बल पर कामयाबी हासिल करने वाला होता है। लीडरशिप का एक गुण भरपूर मात्रा में इसमें देखा जाता है। मैनेजमेंट का गुण भी ऐसे जातकों में भरपूर मात्रा में देखा जाता है। ऐसा जातक मिलिट्री में, सेना में उच्च पद पर स्थापित होता है और अपनी मेहनत के बल पर कामयाबी हासिल करता है और बहुत सारा धन भी कमाता है। अब बात करते हैं दूसरे पंच महापुरुष योग की। अब दूसरा बुध ग्रह की वजह से बनता है। अब बुध ग्रह यदि जो मैंने बताया ये चार खाने, इन्हीं चार खानों में, इन्हीं चार भावों में स्वराशि का, मूल त्रिकोण राशि का या फिर उच्च की राशि में आकर के बैठ जाए। मैं आपको बता दूं, बुध ग्रह की जो स्वराशि है वो मिथुन है और जो मूल त्रिकोण राशि है वो बनती है कन्या राशि, और कन्या राशि में ही अपने आप को उच्च के मानते हैं। तो आपने देखना है ये जो केंद्र भाव है, ये जो चार खाने हैं, इनके अंदर यदि 3 का अंक लिखा हो या फिर 6 का अंक लिखा हो और वहीं पर आकर के बुध बैठ जाए तो बन जाता है भद्र नामक महापुरुष योग। और जिस जातक की कुंडली में ये योग बन जाता है तो ऐसा जातक बुद्धिमान होता है, बोलने की कला भरपूर मात्रा में होती है, चतुर होता है, एक अच्छा बिजनेसमैन भी हो सकता है। ऐसा जातक अपनी वाणी के बल पर कामयाबी हासिल करता है, क्योंकि बुध जो होता है वाणी का कारक होता है। तो ऐसे जातक की वाणी में इतना मिठास होता है तो अपनी वाणी के बल पर दूसरों को भी अपने काबू में कर लेता है। ऐसा जातक बैंकिंग के क्षेत्र में कामयाब हो जाता है, अकाउंट संबंधित लेखा जोखा, सीए, अकाउंटेंट, इस प्रकार के पदों पर स्थापित होता है। यदि व्यापार की मैं बात करूं तो कपड़े का व्यापार यदि ऐसा जातक करे तो विशेष सफलता हासिल हो जाती है और बहुत सारा धन भी कमाता है। तो प्रिय दर्शकों, अब बात करते हैं तीसरे महापुरुष योग की, जो बनता है देवगुरु बृहस्पति की वजह से। अब इन्हीं खानों में जो चार खाने मैंने बताए, 1, 4, 7, 10, इन्हीं खानों में यदि देवगुरु बृहस्पति अपनी स्वराशि, मूल राशि एवं उच्च राशि में बैठ जाए तो बन जाता है हस नामक महापुरुष योग। प्रिय दर्शकों, देवगुरु बृहस्पति की जो मूल त्रिकोण राशि है वो है धनु यानी 9 नंबर, और स्वराशि है मीन यानी 12 नंबर, और उच्च के होते हैं कर्क राशि में। तो यदि इन चारों भावों में 1, 4, 7, 10 जहां लिखा है, इन चारों भावों में आपकी जन्म कुंडली में या तो 9 नंबर राशि हो या 12 नंबर राशि हो या फिर 4 नंबर राशि हो, और वहीं पर आकर के देवगुरु बृहस्पति बैठ जाएं तो निर्माण हो जाता है हंस नामक महापुरुष योग का। और इस योग में जन्मे जातक कैसे होते हैं? ज्ञानी होते हैं, बुद्धिमान होते हैं, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति गुरु हैं, देवताओं के गुरु हैं, टोटली ज्ञानी हैं। ऐसे जातक के चेहरे से ज्ञान झलकता है, स्पष्ट वक्ता होते हैं, बिल्कुल स्पष्ट बोलने वाले, धार्मिक विचारों के होते हैं, आस्तिक होते हैं, भगवान में विश्वास रखने वाले होते हैं, तीर्थों की, धार्मिक स्थलों की यात्रा करने वाले होते हैं। ऐसे जातक बड़े बड़े कथावाचक भी हो सकते हैं, प्रवचन देने वाले भी हो सकते हैं, अध्यापक, प्रोफेसर आदि भी हो सकते हैं। और परोपकार की भावना भरपूर मात्रा में ऐसे जातकों में मिलती है। और ऐसे जातक इस योग में जन्मे जातक बहुत बड़े बड़े सलाहकार भी पाए गए हैं। तो प्रिय दर्शकों, अपनी बुद्धि के बल पर, अपने ज्ञान के बल पर बहुत ज्यादा धन भी वो अर्जित कर लेते हैं। अब बात करते हैं चौथे योग की। कौन सा बनता है? शुक्र ग्रह की वजह से बनता है मालव्य नामक महापुरुष योग। जो मैंने बताया ये चार खाने 1, 4, 7, 10, इन्हीं भाव में यदि शुक्र स्वराशि, मूल त्रिकोण राशि एवं उच्च राशि में आ जाए तो बन जाता है मालव्य नामक महापुरुष योग। अब शुक्रदेव की स्वराशि कौन सी है?
वृषभ राशि है यानी कि 2 नंबर, और तुला राशि में मूल त्रिकोण राशि के हो जाते हैं। वहीं पर मीन राशि में अपने आप को उच्च के मानते हैं। तो इन चार भावों में यदि 2 नंबर राशि है, यदि 7 नंबर की राशि है और यदि 12 नंबर की राशि है और यहीं पर आकर के शुक्रदेव बैठे हुए हैं तो बन जाता है मालव्य नामक महापुरुष योग। ऐसे योग में जन्मा जातक ज्ञानी होता है, क्योंकि शुक्र भी ज्ञानी है। शुक्र दैत्य गुरु हैं, राक्षसों के गुरु हैं, और देवगुरु बृहस्पति जो हैं वो देवताओं के गुरु हैं। तो शुक्राचार्य भी बहुत ज्यादा ज्ञानी थे। तो इस कारण शुक्रदेव से जो मालव्य योग बनता है तो इस मालव्य योग के प्रभाव से जातक ज्ञानी होता है। भूमि, भवन, वाहन, इन सब का सुख अपने जीवन में भोगता है एवं उसकी जो लाइफ होती है, लग्जरी लाइफ जिसको हम कहते हैं, जीवन में हर प्रकार का आनंद भोगना, इस प्रकार की लाइफ होती है। ब्रांडेड चीज़ों में ज़्यादा विश्वास रखता है, सुख सुविधाएं जितनी भी होती हैं वो सब भोगता है। ऐसे जातक के चेहरे में आकर्षण बहुत होता है, बड़ा सुंदर चेहरा ऐसे जातक का देखने को मिला है। सोशल मीडिया में ऐसा जातक कामयाब हो जाता है, एक्टिंग की लाइन में कलाकार होता है, सिंगिंग की लाइन में जा सकता है, डांसिंग, अर्थात जो मीडिया संबंधित सोशल मीडिया में यदि ऐसा जातक अपनी किस्मत को आजमाए तो जल्द सफल हो जाता है। और ब्रांडेड चीज़ों का शौकीन होता है, हवाई यात्रा भी अपने जीवन में करता है और हर प्रकार की सुख सुविधा को भोगता है। अब आज के जीवन की यदि हम बात करें, आज के दौर की यदि हम बात करें, तो सुख सुविधाएं जो भी आज के इंसान को चाहिए तो ऐसा जातक सारी सुख सुविधाओं को भोगता है और अपने ज्ञान के बल पर बहुत सारा धन भी अर्जित वो कर लेता है। अब बात करते हैं पांचवें योग की, जो बनता है शनिदेव की वजह से। इन्हीं भावों में 1, 4, 7, 10 यदि शनिदेव अपनी खुद की राशि में, मूल त्रिकोण राशि में एवं उच्च की राशि में आ जाए तो बन जाता है सस नामक महापुरुष योग। अब जो शनि ग्रह हैं उनकी जो मूल त्रिकोण राशि है वो बनती है कुंभ, और जो सब राशि है वो बनती है मकर, और जो तुला राशि है उसमें शनिदेव अपने आप को उच्च का मानते हैं। तो इन चारों भावों में यदि 10 का अंक लिखा हो, यदि 11 का अंक लिखा हो या फिर 7 का अंक लिखा हो और वहीं पर 8 आकर के शनिदेव बैठ जाए तो बन जाता है सस नामक महापुरुष योग। ऐसे योग में जन्मा जातक बड़ा व्यापारी होता है, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों का मालिक होता है, जोखिम को उठाने वाला होता है, जोखिम को उठा करके सफलता हासिल करने वाला होता है। ऐसा जातक कभी घबराता नहीं है।
जोखिम उठाने में कभी भी नहीं घबराता है और जोखिम उठाकर ही वो कामयाब होता है। बिल्डिंग मटेरियल संबंधित जितनी भी वस्तुएं होती हैं, लोहे की जितनी भी वस्तुएं होती हैं या तेल से संबंधित जो भी व्यापार होता है, यदि इन क्षेत्रों में जातक अपनी किस्मत को आजमाए तो किस्मत चमक जाती है। बहुत जल्द ऐसे जातक को कामयाबी मिल जाती है और समाज में मान सम्मान भी खूब मिलता है और बहुत सारा धन भी जातक कमाता है। प्रिय दर्शकों, यदि आप जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या में घिरे हुए हैं, परेशान हैं, दुखी हैं और उससे आप छुटकारा पाना चाहते हैं तो फिर स्क्रीन पर दिए गए नंबरों से आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप अपनी date of birth, birth time, birth place, ये तीनों चीज़ें भेज सकते हैं और अपनी जन्म कुंडली का मुझसे सटीक विश्लेषण करवा सकते हैं। प्रिय दर्शकों, मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आपकी जन्म कुंडली के आधार पर जो भी सटीक उपाय बनते हैं वो सटीक उपाय आपको बताने की। तो प्रिय दर्शकों, यदि आपको कार्यक्रम अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एवं कमेंट करना। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।